खबर सवाई माधोपुर से है, जहां अवैध बजरी परिवहन पर बोनली थाना पुलिस ने बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है। एसएचओ करण सिंह राठौड़ के निर्देशन में बांसटोरडा गांव में दबिश देकर अवैध बजरी से भरे सात ट्रैक्टर ट्रॉली जब्त किए गए हैं। एएसआई ने बताया कि अवैध बजरी परिवहन की सूचना पर कार्रवाई करते हुए वाहनों को जब्त किया गया है। वहीं पुलिस की कार्रवाई से बजरी माफियाओं में हड़कंप मच गया। दौसा के बांदीकुई उपखंड कार्यालय में नए एसडीएम नीरज मीणा का नगरपालिका पार्षदों की ओर से गुलदस्ता भेंट कर स्वागत किया गया। वहीं पार्षदों के अलावा सामाजिक संगठनों ने भी उपखंड अधिकारी नीरज मीणा का स्वागत किया। इस दौरान सामाजिक संगठनों ने एसडीएम नीरज मीणा को शहर की समस्याओं से अवगत करवाया। इस मौके पर नगरपालिका के वाइस चेयरमैन राजेश शर्मा, राजेंद्र चौधरी समेत कई लोग मौजूद रहे। खबर झुंझुनू के मंडावा से है, जहां बिसाऊ मार्ग पर पिकअप पलटने से एक मजदूर की मौके पर ही मौत हो गई। हादसे का शिकार हुआ मजदूर जम्मू का रहने वाला बताया जा रहा है। वहीं इस हादसे में एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया है। जानकारी के मुताबिक जम्मू निवासी जावेद अहमद अपने मामा मोहम्मद अशरफ के साथ पिकअप में बैठकर मंडावा से बिसाऊ के लिए रवाना हुआ था। तभी कुहाड़ू बस स्टैंड के पास अचानक पिकअप पलट गई। इस हादसे में जावेद अहमद की मौके पर ही मौत हो गई, तो वहीं अशरफ गंभीर रूप से घायल हो गया। हादसे के बाद घायल को झुंझुनू बीडी के अस्पताल रेफर किया गया है। फिलहाल पुलिस घटना की जांच पड़ताल में जुटी है। श्री गंगानगर के घड़साना में कृषि कानूनों का विरोध लगातार तूल पकड़ता जा रहा है। इसी के तहत मुख्य गुरुद्वारा सिंह सभा में सैकड़ों किसान एकजुट हुए, जहां केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। वहीं दर्जनों ट्रैक्टर ट्रॉली और वाहनों के साथ किसान रायसिंह नगर महापंचायत के लिए रवाना हुए। इस मौके पर पूर्व विधायक पवन दुग्गल ने कहा कि किसान अपनी मांगों को लेकर लंबे समय से आर पार की लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन केंद्र सरकार इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रही है।
सीकर के फतेहपुर में आज प्रीमियम पेट्रोल एक सौ एक रुपए प्रति लीटर के पार पहुँच गया है। फतेहपुर में प्रीमियम पेट्रोल की कीमत पहली बार एक सौ एक रुपए छियालीस पैसे प्रति लीटर पहुँच गई है। वहीं सामान्य पेट्रोल की कीमतें भी सत्तानवे रुपए चौसठ पैसे प्रति लीटर है। आपको बता दें कि यहाँ कीमतों में प्रतिदिन पच्चीस से तीस पैसे प्रति लीटर का इजाफा किया जा रहा है। इस साल तेल कंपनियाँ अब तक सोलह बार कीमतों में इजाफा कर चुकी है। झालावाड़ के डग में दो बाइक्स की आमने सामने टक्कर हो गई। इस हादसे में चार लोग घायल हो गए, जिन्हें डग सीएचसी में भर्ती करवाया गया है। जानकारी के मुताबिक गड़ा गाँव निवासी तीन लोग बाइक पर झलार की ओर जा रहे थे, तभी सामने से आ रही बाइक ने उनकी बाइक को टक्कर मार दी। इधर घटना की सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुँची और जांच पड़ताल शुरू कर दी। राजसमंद के भीम में कार की टक्कर से एक जीप दुर्घटनाग्रस्त होकर पलट गई। हादसे में महिला बच्चों समेत सात लोग घायल हो गए। दुर्घटना इतनी जबरदस्त थी कि जीप बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। इधर हादसे की सूचना पाकर एएसआई बालूराम मय जाब्ता मौके पर पहुँचे, जिसके बाद घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुँचाया गया। फिलहाल सभी घायलों का उपचार जारी है। तो वहीं पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। पर उदयपुर के खेरवाड़ा से है, जहाँ अनियंत्रित कार बिजली के पोल से जा टकराई। इस हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है। हादसा सराड़ा थाना क्षेत्र में हुआ है, जहाँ डिग्री झाड़ोल के पास बिजली के पोल से कार टकरा गई। हादसे में महिला और पुरुष के साथ एक बालिका की मौत हो गई है। डूंगरपुर जिले की कोतवाली थाना पुलिस ने युवती से मोबाइल लूट की वारदात का खुलासा कर दिया है। इस मामले में पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। कोतवाली थाना पुलिस के मुताबिक लक्ष्मी नगर निवासी दीपिका कलाल ने दो फरवरी को प्रतापनगर चौराहे पर वो घूमने आई थी, तभी बाइक सवार दो बदमाश दीपिका के हाथ से उसका मोबाइल लूटकर फरार हो गए। ऐसे में मामले को गंभीरता से लेते हुए पुलिस ने दोनों आरोपियों को धर दबोचा है। फिलहाल पुलिस गिरफ्तार आरोपियों से पूछताछ में जुटी है।
खबर टोंक के निवाई से है, जहां आज से भगवान देवनारायण के मेले का शुभारंभ होने जा रहा है। इस मेले का आयोजन कोरोना गाइडलाइन के अनुसार किया जा रहा है। वहीं प्रशासन ने मेले को लेकर विशेष तैयारियां की है। आपको बता दें कि भगवान देवनारायण के मेले में कई प्रतियोगिताएं भी आयोजित होंगी। साथ ही भजन संध्या का आयोजन किया जाएगा। सम्मान समारोह भी आयोजित होगा।
विशाल बसंत संध्या का आयोजन किया जाएगा एवं 12 बजे रात्रि 12 बजे भगवान देवनारायण जी के जन्मोत्सव पर कांसी की थाली में भोपा जी द्वारा कमल फूल में भगवान देवनारायण का अवतार दिखाया जाएगा। इसके बाद में 19 फरवरी को घुड़दौड़, मानव दौड़, नाल प्रतियोगिता का आयोजन के साथ मेले की समापन होगा।